Sensex और निफ्टी ने शुक्रवार 19 अप्रैल को निचले स्तर से जबरदस्त वापसी की और हरे निशान में बंद हुए। सेंसेक्स जहां 600 अंक चढ़ गया, वहीं निफ्टी भी उछलकर 22,150 के पास पहुंच गया। इसके साथ ही बाजार में पिछले 4 दिनों से जारी गिरावट पर ब्रेक लग गया। निवेशकों को दिन भर में आज करीब 60,000 करोड़ रुपए की कमाई हुई। हालांकि ब्रॉडर मार्केट दबाव में रहे। बीएसई का मिड कैप इंडेक्स 0.39% और स्मॉल कैप इंडेक्स 0.04% गिरकर बंद हुए। आज के कारोबार के दौरान बैंकिंग, कंज्यूमर ड्यूरेबल्स और मेटल शेयरों में तेजी देखने को मिली। वहीं दूसरी ओर IT, reality और पावर शेयरों में बिकवाली रही। कारोबार के अंत में बीएसई सेंसेक्स 599.34 अंक या 0.83% की तेजी के साथ 73,088.33 अंक पर बंद हुआ। वहीं एनएसई का 50 शेयरों वाला इंडेक्स निफ्टी 151.15 अंक या 0.69% चढ़कर 22,147.00 के स्तर पर बंद हुआ। बीएसई में लिस्टेड कंपनियों का कुल मार्केट कैपिटलाइजेशन आज 19 अप्रैल को बढ़कर 393.49 लाख करोड़ रुपए पर पहुंच गया, जो इसके पिछले कारोबारी दिन यानी गुरुवार 8 अप्रैल को 392.89 लाख करोड़ रुपए था। इस तरह बीएसई में लिस्टेड कंपनियों का मार्केट कैप आज करीब 60,000 करोड़ रुपए बढ़ा। 22 अप्रैल को कैसी रह सकती है बाजार की चाल? एलकेपी सिक्योरिटीज के वरिष्ठ तकनीकी विश्लेषक रूपक डे का कहना है कि निफ्टी के लिए 22,000 पर सपोर्ट दिख रहा है। डेली चार्ट पर एक पियर्सिंग लाइन पैटर्न बन गया है, जो अक्सर करेक्शन के बाद बुलिश ट्रेंड रिवर्सल का संकेत होता है। इसके अलावा इंडिकेटर ने 55 EMA को पार कर लिया है, जो एक शॉर्ट टर्म मूविंग एवरेज है। इस मूविंग एवरेज से ऊपर बंद होना एक पॉजिटिव शॉर्ट टर्म रुझान का प्रतीक है। आगे तेजड़िए निफ्टी की रिकवरी को 22,300 तक ले जा सकते हैं। 22,300 से ऊपर जाने पर निफ्टी 22,600 की ओर जा सकता है। नीचे की तरफ निफ्टी के लिए 22,000 पर सपोर्ट नजर आ रहा है। मेहता इक्विटी के सीनियर वीपी प्रशांत तापसे का कहना है कि लगातार 4 दिनों की गिरावट के बाद आज बाजार में शॉर्ट कवरिंग देखने को मिली। फ्रंटलाइन बैंकिंग शेयरों में देर से आई खरीदारी के कारण बाजार में तेजी से वापसी हुई, जिससे सेंसेक्स को 73,000 के ऊपर बंद होने में मदद मिली। वास्तव में भारतीय इक्विटी बाजार ने ग्लोबल बाजारों से बेहतर प्रदर्शन किया है। ग्लोबल मार्केट पश्चिम एशिया में बढ़ते तनाव और प्रमुख मुद्राओं के मुकाबले डॉलर में बढ़त के कारण और गिर गया है। घरेलू बाजार में निवेश करने के लिए बहुत सारा पैसा इंतजार कर रहा है, क्योंकि भारत की लॉन्ग टर्म ग्रोथ स्टोरी निवेशकों को हेल्दी करेक्शन के बाद निवेश के अच्छे मौके देगी।